हेलो कैंसेरियंस, जिनकी भी राशि Cancer है, जिनकी भी राशि कर्क है, डेट ऑफ बर्थ से, डेट ऑफ मंथ से, तो उनके लिए ये रीडिंग मैं करने जा रही हूँ। आज मैं टैरो से देखूंगी कि जनवरी का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है। 2021 पहला महीना जनवरी का, 2020 तो हम सभी का बहुत ही बुरा गया, तो डेफिनेटली हम एक्सपेक्ट करेंगे कि 2021 हमारे लिए बहुत शुभ हो, बहुत अच्छा हो हम सब के लिए, हमारे देश के लिए, सभी दुनिया के लिए, सभी लोग स्वस्थ रहें। सो मैं रीडिंग शुरू करती हूँ Cancer राशि के लिए। पहले मैं देखूंगी कि आपके अभी का क्या सिचुएशन चल रहा है और मैं नेक्स्ट जनवरी के मंथ में आपके लिए क्या गुड न्यूज़ आ सकती है, क्या आपके लिए लव से रिलेटेड कोई गुड न्यूज़ आएगी, करियर से रिलेटेड क्या गुड न्यूज़ आएगी, आपका बिजनेस फाइनेंस कैसा रहेगा, तो सब इन ऑल मैं इस रीडिंग में देखूंगी। सो शुरू करते हैं। Okay angel universe, please guide me. जिनकी भी राशि कर्क है उनके लिए जनवरी 2021 कैसा रहेगा? जनवरी 2021, 2021 January. Give me the right cards. Please guide me for Cancerians. Prediction for January 2021. First card हमारे पास आ गया है Emperor. Second, third, I need three more cards for Cancerians. कर्क राशि वालों के लिए जनवरी का महीना कैसा रहने वाला है? बॉटम ऑफ द डेक है हमारे पास four of cups. So cards देखते हैं। Strength, four of pentacles, five of cups, page of wands, nine of wands. Fine. हो सकता है कैंसेरियंस जो भी ये रीडिंग देख रहे हैं, आप की लाइफ में कोई फायर साइन का हो सकता है जो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट हो, क्योंकि यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि एरीज, लियो, सेजिटेरियस, ठीक है, जिसमें एरीज और लियो दोनों स्ट्रॉन्ग है। हमारे पास Cancer, पाइसेस, स्कॉर्पियो का भी कार्ड है एंड कैप्रिकॉन, वर्गो, टॉरस का भी कार्ड है। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि Cancer राशि वालों के लिए अगर मैं पहले लव रीडिंग की बात करूँ, लव रिलेशंस में आप कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, पास्ट में आपने कुछ लूज़ किया है, बहुत ही ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आपने अपनी लाइफ में लूज़ की है, किसी अपने को लूज़ किया है, ब्रेकअप सिचुएशन है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ किसी तरह का फियर है आपके अंदर, ठीक है। फियर है लूज़ करने का, क्योंकि इस कार्ड से मैं देख पा रही हूँ आप किसी अपने को लूज़ नहीं करना चाहते। आप ब्रेकअप से या नो कांटेक्ट सिचुएशन में अगर आप हैं या बातचीत हो भी रही है तो आपके अंदर एक डर है, आपको लग रहा है कि आप उन्हें खो रहे हैं या वो आपको खो रहे हैं, ठीक है। बहुत प्रोटेक्टिव हो रहे हैं आप। हो सकता है किसी सिचुएशन में आपको लग रहा हो कि आपकी लव लाइफ में आप कोई स्टेप नहीं ले पा रहे हैं, कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, अटके हुए हैं, बहुत ज़्यादा सोच कर, विचार कर रहे हैं। किसी समाज का डर है, किसी पेरेंट्स का डर है। मुझे यहाँ पे ये कार्ड से ये फीलिंग आ रही है कि बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में है, बहुत प्रोटेक्टिव हैं। आप जिसके लिए भी ये रीडिंग देख रहे हैं डेफिनेटली आपकी बहुत केयर करते हैं, बहुत प्रोटेक्टिव हैं आपके लिए। वो खुद अंदर से हिम्मत जुटा रहे हैं आपकी तरफ बढ़ने के लिए, ठीक है। अगर उनके लाइफ में किसी तरह का डर था, किसी से वो घबरा रहे थे, कोई स्टेप लेने से घबरा रहे थे, तो अब वो मैच्योर, मैच्योरली वो उस स्टेप को लेंगे। काफ़ी मैच्योरली वो सोच रहे हैं दिमाग से, काफ़ी ज़्यादा उनका थॉट प्रोसेस चल रहा है, वेट कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं, स्ट्रेंथ जुटा रहे हैं, हिम्मत जुटा रहे हैं आपकी तरफ बढ़ने की। यहाँ पे एम्परर का कार्ड है जो हमें बता रहा है कि वो अपनी पावर में आएंगे। अगर उन्हें अपने फादर से डर था या पेरेंट्स से डर था, हो सकता है थर्ड पार्टी सिचुएशन हो, पेरेंट्स बीच में आ रहे हों, या फिर वेल्थ को लेकर बहुत प्रॉब्लम्स चल रही हों, तो अगर इस तरह की कोई सिचुएशन थी तो अब वो अपनी पावर में आएंगे, ठीक है। लॉजिकली कोई स्टेप ले सकते हैं, डर से बाहर निकलेंगे, हिम्मत जुटा रहे हैं, ठीक है। जनवरी के महीने में ये मैं देख पा रही हूँ। पास्ट में शायद उन्होंने आपका ऑफ़र या आपने उनका ऑफ़र ठुकराया है, ठीक है। यहाँ पे दिख पा रहा है कि किसी ने किसी को खोया है जिसका उनको एहसास है, डेफिनेटली बहुत ज़्यादा लॉस्ट फील कर रहे हैं। आपके साथ एक हैप्पी फैमिली देखते हैं, बच्चे देखते हैं, फ्यूचर देखते हैं। डेफिनेटली वो आपको, आपको लेकर बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। आप उनकी लाइफ में हैप्पीनेस हो, उनकी प्रॉस्पेरिटी हो, आप ही उनको कंप्लीट करते हो, ठीक है। बहुत स्लो एनर्जी है, बहुत साल से हो सकता है आप दोनों एक दूसरे के साथ हो, लेकिन उन्होंने आज तक कमिटमेंट नहीं दिया है इसी डर की वजह से, ठीक है। लेकिन आने वाले समय में देख रही हूँ कि आपकी लाइफ में सेलिब्रेशन आ सकती है, हैप्पीनेस आ सकती है और वो बोल्डली कोई स्टेप ले सकते हैं, ठीक है। बोल्डली कोई स्टेप ले सकते हैं। हो सकता है कुछ लोग कैंसेरियंस हैं जो कि किसी विडो से या किसी सिंगल पेरेंट से या डिवोर्सी से डील कर रहे हों। कुछ लोग क्लियर कम्युनिकेशन आपके लाइफ में होगा, आप अपनी लाइफ में उन सब लोगों के साथ क्लियर कम्युनिकेशन करेंगे जो आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं। आप क्लियर कट किसी को कट ऑफ कर सकते हैं, अपनी लाइफ से हर प्रॉब्लम्स को कट ऑफ कर सकते हैं।
अगर आप किसी सिचुएशन में बहुत ज़्यादा जगल कर रहे थे, बैलेंस लाने की कोशिश कर रहे थे, क्या करूँ क्या ना करूँ, तो आपकी लाइफ में आप डिसीजन लेंगे। आप अपने सोलमेट या जो भी आपका पार्टनर है उसकी तरफ आप बढ़ेंगे। आप उन्हें गिफ्ट दे सकते हैं, मिल सकते हैं, मैसेज कॉल पे बात हो सकती है, ठीक है। यहाँ पे मैं देख रही हूँ कैंसेरियंस के लिए। अब मैं करियर को लेके बता दूँ, जिनकी भी राशि Cancer है, कर्क है, करियर को लेकर अगर वो बहुत ज़्यादा लॉस्ट फील कर रहे हैं, अगर उन्हें लग रहा है कि उनका वेल्थ ख़त्म हो रहा है, कमाई नहीं हो रही है, बहुत लॉस हुआ है, या अपने वेल्थ को लेके बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव हैं, किसी तरह का लॉस हुआ है, किसी तरह की अपॉर्चुनिटी लॉस हुई है आपके हाथ से पास्ट में, ठीक है, लेकिन आपको हिम्मत रखनी है। हो सकता है कुछ लोग मेडिकली अनफिट हों, इन सब सिचुएशंस की वजह से बहुत ज़्यादा लॉस्ट हैं। यहाँ पे आपको डर है कि आप कैसे अ, अपने आप को स्टैंड कर पाएंगे इस सिचुएशन में। हो सकता है कुछ लोगों ने जॉब लूज़ की हो, किसी का बिजनेस में घाटा हुआ हो, इस तरह की सिचुएशन मुझे लग रही है। लेकिन यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आप बहुत ज़्यादा मैच्योरली सोचेंगे, अपने दिमाग से, अपने इंट्यूशन से, अपने स्ट्रेंथ से आप कोई डिसीजन लेंगे और वो आपको सक्सेस में ले आएगा। थोड़ा समय ज़रूर लगेगा, लेकिन आप अपनी पावर में अगर आते हैं, एक्शन लेते हैं अपनी प्लानिंग पे, तो आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ओरेकल गाइडेंस लूँगी Cancer राशि के लिए। देखती हूँ हमारे पास यूनिवर्स की तरफ से क्या गाइडेंस आती है। ये तीन मैसेजेस आए हैं। You and your loved ones are safe. जैसा कि मैंने बताया, हो सकता है कोई मेडिकली अनफिट हो आपकी फैमिली में या आपके पार्टनर की फैमिली में या आपकी रिलेशन में, तो आपके लव्ड वन सेफ रहेंगे। हम Cancer का रीडिंग कर रहे हैं, पहला ही कार्ड आया है new moon in Cancer. Definitely अगर कुछ ऐसा है तो वो इम्प्रूवमेंट करेंगे। एडजस्टमेंट आर रिक्वायर्ड. हो सकता है आपको किसी सिचुएशन में एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत हो, तो आप अपने आप को ओपन अप करिए, हर चीज़ के लिए एक्सपेंड, आप रेडी रहिए। अगर कहीं एडजस्टमेंट करनी हो, कहीं थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना हो तो आप कर सकते हैं। A new start is coming. आपके लाइफ में जनवरी में एक न्यू स्टार्ट आप कर सकते हैं, कुछ फ्रेश स्टार्ट कर सकते हैं, कोई नया बिजनेस, कोई नई जॉब, या लव रिलेशंस में आप अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है, ब्रेकअप हुआ है, तो हो सकता है आपके पार्टनर आपसे कांटेक्ट करें, जैसा कि मैंने रीडिंग में बताया। आपसे बात कर सकते हैं, गिफ्ट दे सकते हैं, कॉल मैसेज कर सकते हैं। Believe In The Impossible. अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ ख़त्म हो गई है, अब कुछ नहीं हो सकता, मैं हार रहा हूँ, टूट रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है। आपको इम्पॉसिबल चीज़ों में बिलीव करना चाहिए। कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं होती है। Everything is possible in life. आपको बस अपने अंदर हिम्मत रखनी है, सब कुछ पॉजिटिव होगा। एंजल ओरेकल से मैं देखती हूँ आपके लिए क्या गाइडेंस देते हैं एंजल्स।
Perfect timing, ask for help from others. अगर आपको किसी सिचुएशन में लग रहा है कि आपको अपने दोस्तों की, अपने परिवार की हेल्प की ज़रूरत है, तो आप झिझकिए मत, हेल्प लीजिए। परफेक्ट टाइमिंग, परफेक्ट टाइमिंग पे आपकी लाइफ में सब कुछ बैलेंस हो जाएगा, आपकी लाइफ में बैलेंस आएगा, स्टेबिलिटी आएगी, आपकी हर प्रॉब्लम्स, हर, अ, जो भी दिक्कतें आपकी लाइफ में चल रही हैं, सबका सोल्यूशन मिलेगा। Perfect timing, believe in the impossible. So ये थी Cancer राशि की रीडिंग। अगर आपसे ये रीडिंग रेजोनेट करे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे channel tarot With M Singh को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much, bye bye.